पहले भी यादव मजबूत था। लालू जी कभी यादव रैली नहीं किए।
रैलियाँ नहीं की लेकिन बोलते थे मंचवा से कि यादव हैं टूटे वाला हो।
नहीं तो यादव
यादव को भैंस नहीं पटक सका।
नहीं नहीं
नरेंद्र मोदी लव मैरिज हुआ कि अरेंज हुआ था आप लोग?
ना अरेंज अरेंज शादी हुआ था।
दहेज कितना लिए थे? फ्रिज टीवी कूलर।
जो मेरे पिताजी दिए जो
हाँ क्या दिए? मैडम का नाम क्या हुआ?
2004 में रिंकू कुमारी।
आप क्या कह के बुलाते हैं?
हम तो प्रमुख कहते हैं,
हम डबल MA हैं और B.Ed भी हैं।
अच्छा अच्छा। कहाँ से कौन कौन विषय में, में है?
पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं रहता था उतना जितना राजनीति में हमको इंटरेस्ट था। पिताजी का इच्छा था जे पढ़े, पॉलिटिक्स में नहीं जाए।
हाँ।
हमारे पिताजी किसान परिवार के थे और ठोस किसान थे।
ठोस मैंने बोले बढ़िया जमींदार थे। कई बीघा ज़मीन था।
ज़मीन अब किसान है, किसान एक
बता दीजिएगा तो बिक थोड़े जाएगा।
पिताजी के मन था जो सर्विस वर्विस करे, कहीं जॉब करे।
हम्म। Bihar में कहावत भी है करो सरकारी नहीं तो बेचो तरकारी।
ये पहला
टिकटवा कैसे मिला?
तेजस्वी बाबू भेंट नहीं करते थे उस समय हम लोग से। हम लोग जाते थे गेट पर तो मुलाकात नहीं करते थे। हम पर गोली भी चली, गोलियां चली, हम बाल बाल बचे।
अच्छा।
भगवतिया देवी पत्थर तोड़ती थी और पत्थर तोड़ रही थी तो हमारे नेता लालू जी जा रहे थे कहीं, तो जा रहे थे तो पुलिस उनके मुख्यमंत्री थे, पुलिस उनके आगे पीछे रहा होगा।
हम्म। हम्म हम्म
जब गाड़ी रोके उनसे भेंट करने के लिए तो उसे भागी सब लोग। अब भगवतिया देवी जी वहाँ नहीं भागी, वो मेट थी।
हम्म हम्म हम्म।
तो भगवतिया देवी को वहाँ बुलाया गया और भगवतिया देवी को लालू जी एमपी के टिकट दे के वो पत्थर तोड़ने वाली महिला को लालू जी टिकट देकर एमपी बनाने का काम किया।
ये गलत सूचना आपके पास गलत कहानी पढ़ लिया गलत सुन लिया। जब लालू यादव राजनीति में कहीं नहीं थे ना तब भगवतिया देवी विधायक बन गई थी। देखिए उन्नीस सौ उनहत्तर में भगवतिया देवी विधायक बन गई थी सोशलिस्ट पार्टी से।
उमा भारती जी जो है से पाँचवीं क्लास पढ़ी लिखी है, वो भी मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर रही हुए हैं, केंद्र में भारतीय जनता पार्टी से केंद्र मंत्री रही हुई है।
हम्म हम्म बीजेपी से। आपके पिताजी नहीं चाहते थे कि आप राजनीति में आए तो कैसे स्वीकार किए कि बहू राजनीति में आए?
जी। नहीं, हम कहते कि जी।
Bihar के जो विधायक हैं किसी भी पार्टी से धीरे धीरे प्रयास कर रहे हैं कि आपसे उनको मिलवाए रूबरू कराएँ। तो इसी प्रयास में आज हम आए हैं सीतामढ़ी के बाजपट्टी विधानसभा क्षेत्र के विधायक हैं Mukesh Yadav जी और उनकी पत्नी हैं ये मुखिया हैं। इन लोग से भी हम बातचीत करेंगे और कैसे कैसे राजनीति में आए और कैसे टिकट मिला कैसे विधायक बने कैसे मुखिया बने ये सारी बातचीत अभी होगी। कैसे कैसे राजनीति में आ गए क्या पढ़ाई लिखाई है कहाँ गांव हुआ पहले ये संक्षिप्त परिचय हो जाए सर।
नहीं, हम मैट्रिक किए बेला से, बेला हाई स्कूल में वहाँ पढ़ते थे।
अच्छा। हाँ।
पिताजी वहाँ हॉस्टल में रख दिए थे।
हाँ।
पिताजी का इच्छा था जे पढ़े, पॉलिटिक्स में नहीं जाए।
हाँ। हाँ।
लेकिन हम स्कूल पीरियड से ही हमको थोड़ा राजनीति में मन लगता था। स्कूल में भी मॉनिटरिंग का काम करते थे
अच्छा।
और ग्रुप जोतने का काम, ग्रुप लीडर के काम करते थे स्कूल लेवल से ही।
हाँ।
मन करता था हमारे पिताजी के यहाँ जो पहले विधायक एमपी हमारे दरवाज़ा पर आते थे तो उनसे थोड़ा हमको और बुझाता था जो हम भी विधायक एमपी बने।
हाँ। हाँ।
शुरू में ही इच्छा थी, लेकिन पिताजी हमको उसे टर्नअप नहीं होने देते थे राजनीति में। तो मैट्रिक किए, मैट्रिक करने के बाद इंटर में आरडीएस कॉलेज में पिताजी एडमिशन कराए। वहाँ रघुवंश बाबू चुनाव लड़ते थे तो रघुवंश बाबू के चुनाव में हम लोग प्रचार करने चले जाते थे। हम लोग दो चार दस को स्टूडेंट थे हॉस्टल में, वहाँ हॉस्टल में लॉज में रहते थे, तो हम लोग चले जाते थे सब लड़का लोग, और उनका प्रचार उचार उस समय चक्कर था, छाप था उनका, राष्ट्रीय जनता दल के चक्कर जनता दल था।
हाँ। हाँ। जनता दल।
तो हम लोग जाते थे, प्रचार उचार करके आते थे। फिर पिताजी को मालूम हुआ जी वहाँ भी राजनीतिक लोग के नेता के साथ साथ चल जाते हैं।
हाँ।
तो वहाँ से पिताजी फिर हमको Patna R D Patna college of commerce में एडमिशन करा दिए।
हाँ।
वहाँ से टी सी उसी लेके कॉलेज ऑफ कॉमर्स में इंटर हम कर लिए मुजफ्फरपुर से, और कॉलेज ऑफ कॉमर्स में Patna में एडमिशन कराया।
हम्म।
पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं रहता था उतना जितना राजनीति में हमको इंटरेस्ट था।
हाँ।
हाँ, और पिताजी चाहते थे राजनीति नहीं करे। और हमारे भोला बाबू थे विधायक वहाँ।
हम्म।
भोला बाबू हम लोग रूनी सैदपुर विधानसभा क्षेत्र में पहले पढ़ते थे। नानपुर प्रखंड का सात पंचायत रूनी सैदपुर विधानसभा क्षेत्र में पड़ता था। तो कभी कभी हम वहाँ से भोला बाबू के Patna डेरा पर चले आते थे, आते जाते थे। और किसी न किसी लोगों को मदद करने का हमारा शुरू से आदत है। हमें स्टूडेंट लाइफ में हमारे पिताजी किसान परिवार के थे और ठोस किसान थे,
ठोस मैंने बोलिए बढ़िया जमींदार थे।
न जमींदार नहीं थे, ठोस मतलब एक किसान जो होता है खेती उती अच्छा ढंग से खेती उती होता था।
मैंने हो गया गाँव में वही जमींदार। बढ़िया था। कई बीघा ज़मीन था?
ज़मीन अब किसान है, किसान एक
बता दीजिएगा तो बिक थोड़े जाएगा सर।
किसान थे।
हाँ।
और उस समय भी जो पढ़ने में लड़का जो तेज था, तो हम अपने पिताजी का पैसा लेते थे, पैसा देते थे ट्यूशन फीस।
हाँ।
तो कभी कभी हम कहते थे हेरा गया पैसा, गिर गया, भुला गया, गिर गया।
हाँ। हाँ भूला गया।
हम उस पैसा को भी उस समय भी जो हमारे साथ रहने वाला लड़का था, जो कमज़ोर लोग हमसे कम थोड़ा कमज़ोर था, तो उनको हम मदद करने का काम करते थे उस समय।
हाँ। जोग के रखते थे।
हाँ हाँ, उस समय मदद करते थे। हम कहते थे पिताजी को उनको दे देते थे।
हम्म।
एक समय में एक साइकिल खरीदने के लिए एक पढ़ने में बहुत अच्छा लड़का था, हमारा दोस्त था, तो उन उनके पास उनके पिताजी के आर्थिक स्थिति नहीं ठीक थी, तो हम पैसा से साइकिल खरीद दिए।
हम्म। हम्म।
हम पिताजी को कहें जैसे हमारा पैसा भुला गया है, मतलब गिर गया है, फिर पिताजी से ले लेते थे।
हम्म। हाँ हाँ।
तो कोऑपरेटिव हम शुरू से ही चाहते थे जो लोगों को हम कोऑपरेट करें, हमसे जो मदद होता है करते रहें।
हम्म। हम्म।
और राष्ट्रीय जनता दल से लालू जी से हमारा लालू जी का शुरू से ही हम आदर्श माने, क्योंकि लालू जी को जब हम देखते थे नब्बे में लालू जी आए, उस समय हम लोग मैट्रिक भी नहीं किए थे, लेकिन लालू जी का सोच था जो गरीब गुरबा समाज में दबे कुचले लोग को आवाज़ देने का काम किए।
हम्म।
हम लोग सोचते थे जिनके पैर में चप्पल निकाल के आते थे, लेकिन खटिया पर नहीं बैठते थे, कुर्सी पर नहीं बैठने दिया जाता था, लेकिन लालू जी जब आवाज़ दिए तो बीडीओ के यहाँ, सीओ के यहाँ, कलेक्टर के यहाँ, एसपी के यहाँ जो आम आवाम लोग हैं वो भी जाता था।
तो ये खटिया पर बैठने किसको नहीं दिया जाता था?
नहीं, जो नीचे वर्ग के लोग थे, खास करके दलित लोग थे, उनको तो नहीं कुर्सी पर नहीं बैठने।
यादवों की क्या स्थिति थी?
नहीं, यादव यादवों की स्थिति पहले भी यादव मजबूत था, जो सही बात है। हाँ, यादव मजबूत स्थिति में थी थे और यादव हमेशा संघर्ष किया है, लड़ाई लड़ा है। खास करके लालू प्रसाद यादव जी के बारे में, यादवों के बारे में कहा जाता है, लालू जी यादव के लीडर नहीं थे। लालू यादव अपर कास्ट के लोग का विरोध नहीं करते थे। लालू जी एक विचार था और लालू जी सभी वर्ग के, चाहे अपर कास्ट के लोग हो तो या अनुसूचित जाति के लोग हो, पिछड़ा वर्ग के, जो गरीब तबका के लोग था, उनको उत्थान करने के लिए वो चाहते थे। लालू जी कभी यादव रैली नहीं किए। लालू जी छोटी छोटी जाति के, जैसे कुम्हार प्रजापति रैली किए थे, लालू जी मुसहर रैली किए थे, लालू जी कानू रैली किए थे, मतलब छोटी छोटी जाति, कुशवाहा रैली, हाँ जी जी, मतलब सभी छोटी छोटी जी, सभी छोटी छोटी जातियों का वो रैली किए, उनको जागरूक किए, लेकिन यादव रैली कभी नहीं किए वो।
वहाँ तेली वाला किए थे रांची में, भामा शाह वाला रैलियां नहीं की, लेकिन बोलते थे मंचवा से कि यादव हैं टूटे वाला हो, यादव को भैंस नहीं पटक सका, नरेंद्र मोदी नहीं बोले हैं।
नहीं तो यादव नहीं नहीं नहीं, लालू जी सबको देखते थे, जो खास करके जो गरीब तबका के लोग था उनको सबको देखते थे।
हम्म हम्म
लालू यादव भी ऐसा वो शख्स थे, जब चुनाव जीते तो हम लोग कहानी सुनते थे, जब एक भगवतिया देवी पत्थर तोड़ती थी और पत्थर तोड़ रही थी तो हमारे नेता लालू जी जा रहे थे कहीं, तो जा रहे थे तो पुलिस उनके मुख्यमंत्री थे, पुलिस उनके आगे पीछे रहा होगा।
हम्म हाँ हाँ बताइए। हम्म हम्म हम्म
जब गाड़ी रोके उनसे भेंट करने के लिए तो उसे भागी सब लोग। अब भगवतिया देवी जी वहाँ नहीं भागी, वो मेट थी, तो भगवतिया देवी को वहाँ बुलाया गया और भगवतिया देवी को लालू जी एमपी के टिकट दे के वो पत्थर तोड़ने वाली महिला को लालू जी टिकट देकर एमपी बनाने का काम किया।
हम्म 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 ये गलत सूचना है आपके पास, गलत कहानी पढ़ ली है, गलत सुन लिए। भगवतिया देवी को लालू यादव सांसद का टिकट दिए, उससे पहले वो दो बार विधायक रह चुकी थी।
नहीं तो विधायक में भी टिकट दिए होंगे। कब विधायक कब विधायक बने
नहीं नहीं, विधायक दे देते हैं, डेटा आपको दे देते हैं भगवतिया देवी के। जब लालू यादव राजनीति में कहीं नहीं थे ना, तब भगवतिया देवी विधायक बन गई थी। देखिए उन्नीस सौ उनहत्तर में भगवतिया देवी विधायक बन गई थी सोशलिस्ट पार्टी से। देखिए तो ये जो कहानी है ना झूठ मूठ का कि पत्थर तोड़ रही थी और लालू यादव देख लिए, बोले भगवतिया चलो सांसद बना देते, तो गलत है।
तो हम सुन, हम लोग सुनते थे, हम लोग
देखिए ना, इन्फॉर्मेशन प्रभात खबर की खबर है ये। तो ये जो है सोशलिस्ट, हाँ हाँ, उपेंद्र नाथ वर्मा इनको टिकट दिए और विधायक बनाए।
जैसे मोहन राम एक नौकरी लेने के लिए आए थे, जैसे मोहन राम थे, वो भी नौकरी लेने आए, उनको भी टिकट देने का काम किए थे।
हम्म हम्म हम्म
तो ऐसे अनेकों अनेकों उदाहरण हैं। ठीक बात है, भगवतिया देवी के बारे में हम हम जो सुनते थे, आप अभी डाटा दे रहे हैं जो नहीं, लेकिन अनेकों नाम ऐसा है जिनको लालू जी ज़मीन से उठाकर उनको टिकट देकर एमपी विधायक हमारे यहाँ नवल किशोर राय जी साधारण किसान के बेटा था, अपना घूमते थे, उनको इक्यानवे में टिकट देके एमपी बनाने का काम किया।
हम्म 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 हमको दे हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
हम अपने यहाँ के उदाहरण देते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
ऐसे अनोखे अनेकों उदाहरण हैं जो लालू जी
हाँ ठीक है। लेकिन भगवतिया देवी के बारे में जो स्टोरी है ना कि पत्थर तोड़ रही थी लालू जी गुजरे, देखिए भगवतिया क्या कर रही हो, पत्थर तोड़ रही हो, चलो सांसद, ये नहीं, सोशलिस्ट पार्टी से वो दो बार विधायक बन चुकी थी। पंचानवे में लालू जी उनको ये बनाए, सांसद का टिकट टिकट दिए।
सांसद की टिकट है।
और शादी वादी कैसे की, लव मैरिज हुआ कि अरेंज हुआ था आप लोग?
छियानवे में। न अरेंज अरेंज शादी हुआ था।
दहेज कितना लिए थे?
दहेज का हम शुरू से विरोधी हैं। हम उस सौ चौरानवे में शादी हमारी हुई अथी दो हज़ार चार में।
नहीं तो हाँ ये तो यही बताएँगे कि फ्रिज मिला कि कूलर मिला क्या?
दो हज़ार चार में शादी हुई। नहीं नहीं एक भी पैसा की डिमांड नहीं हुआ था।
हाँ ऐसे अपन मैनेज दिए ना?
आ, नहीं नहीं एक भी पैसा का डिमांड नहीं नहीं एक भी तिलक गया गया। हम लोग बाराती जो गए उनको खाना पीना और ठीक ढंग से स्वागत करने के लिए कहा गया था।
हाँ हाँ।
तिलक हमारे पिताजी भी नहीं दहेज लिए उस समय।
मैडम का नाम क्या हुआ?
2004 में रिंकू कुमारी।
आप क्या कह के बुलाते हैं?
हम तो प्रमुख कहते हैं क्योंकि प्रमुख ही पहले राजनीतिक में जब पंचायत समिति जीती 2011 में तो प्रमुख बनी।
हम्म हम्म
उससे पहले भी हम सक्रिय थे। 2000 पंचायत समिति में चाची के पंचायत समिति 2001 में जीताए थे।
हाँ हाँ।
उस समय प्रमुख बनने के लिए उस समय भी चाहते थे जो
चाची जीती थी कि चाची को जिताए थे आप?
चाची के मतलब महिला सीट था इसलिए चाची ही थे, हम शादी नहीं किए हुए थे तो चाची को ही चुनाव लड़ाए।
हाँ। अच्छा ये पंचायती चुनाव में आपका क्या है? मैडम से भी बात करें कि प्रमुख आप भी रहे या मुखिया रहे, ये जो है कैसे कैसे क्या क्या मैडम आपका रहा ये बता दीजिए।
प्रमुख हम भी रहे। दो हज़ार ग्यारह में पंचायत समिति के मेंबर बनी और उसके बाद प्रमुख बनी।
हम्म हम्म
दो हज़ार सोलह दो हज़ार सोलह में हम प्रमुख बने, ये मुखिया बनी।
हम्म। अच्छा दोनों हाँ हाँ
हाँ जी। उसके बाद पंचायती राज में भी अपना लगन रहते थे, लगन मतलब सेवा भावना Bihar में सबसे ज़्यादा वोट से उस समय सेकंड था, हम चुनाव जीते थे। सत्ताईस सौ वोट से चुनाव जीती थी मुखिया के।
हम्म।
हाँ।
तो अभी आप हैं विधायक जी और मैडम है प्रमुख जी, मुखिया हैं तो आप लेकिन बुलाते हैं प्रमुख जी।
ना मुखिया है अभी। जी जी। हाँ प्रमुख जी पहले प्रमुख बने इसलिए प्रमुख जी कहते हैं।
अच्छा इस बोल रहे हैं कि शादी में दहेज वहेज नहीं दिए आपके पिताजी, सच्ची बात है?
हाँ सच्ची बात है।
हाँ
हमारे ससुर जी दहेज की डिमांड नहीं किए थे।
हाँ
वहाँ से था जो जितना स्वागत हो सके अच्छे तरह से हमारे जो लोग जाएँगे उनका स्वागत हो और बाकी कुछ नहीं।
हाँ। कुछ नहीं, फ्रिज टीवी कूलर।
जो मेरे पिताजी दिए जो
हाँ क्या दिए? मैडम कुछ तो मिला है।
फर्नीचर वगैरह जो होता है कपड़ा विदाई जो लोग का होता है स्वागत में बस उतना ही दिए बाकी दहेज नहीं मांगा गया था।
हाँ हाँ हाँ। सोना चांदी सब जो मिला सो मिला।
जो उनको हुआ वो दिए।
हाँ वो, वो दिया जाता है गिफ्ट के तौर पर, इसको गलत भी नहीं मानते हैं।
हाँ गिफ्ट के तौर पर दिया गया।
वो तो पर पड़ोसी और पर परिवार भी देते हैं, कैश नहीं दिए थे।
जी नहीं जी नहीं।
हाँ कहाँ मायका हुआ आपका?
धनकौल बाजपट्टी में ही है।
अच्छा बाजपट्टी वहीं आसपास में है। तो आपकी पढ़ाई लिखाई मैडम?
हम डबल MA हैं और B.Ed भी हैं।
अच्छा अच्छा कहाँ से, कौन कौन विषय में, में है?
हिस्ट्री से है और हिंदी से है।
अच्छा कहाँ से किए?
Bihar यूनिवर्सिटी।
अच्छा और।
B.Ed किए हुए तो आप सोचे थे कि टीचर बनेंगे।
हाँ B.Ed भी। और तब जब नहीं राजनीति में आए थे तो सोच रहे थे कि अपने बच्चों लोग को तो पढ़ाएँगे कम से कम ट्रेनिंग किए रहेंगे तो।
अच्छा तो राजनीति में आप आप भी राजद में है पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन किए हुए या ऐसी स्वतंत्र हैं आप?
अब पति जब राजद में है तो हम क्या कहें कि हम ज्वाइन नहीं किए हुए हैं।
हाँ हाँ हाँ।
हम भी राजद में ही हैं, वैसे भी मेरे भी परिवार से मेरे जो पिताजी हैं, वो लोग भी शुरू से ही राजद के समर्थक थे और राजद पार्टी के शुरू से ही जब से हम लोग का अक्ल हुआ तब से देखते राष्ट्रीय जनता दल को लोग सपोर्ट करते हैं, हम लोग के फैमिली भी और मेरे ससुराल के फैमिली भी, मेरे पति भी और राजद से विधायक भी बने।
हाँ। हाँ।
तो बहुत खुशी की बात है कि हम लोग जिस पार्टी से थे, आज भी उसी पार्टी को मानते हैं।
हाँ। हाँ।
आदर्श भी हमारे लालू जी है, तेजस्वी जी हैं।
अच्छा लालू जी में क्या अच्छा लगता है आपको? लालू जी की कौन सी बात आपको अच्छी प्रभावित करती है?
गरीबों के लिए उन्होंने लड़ाई लड़े।
हम्म
जब से सुनते हैं, जो गरीब वंचित, जो शोषित लोग हैं, उनके लिए उन्होंने आवाज़ उठाने का काम किया।
हम्म तो कोई उदाहरण दीजिए कि कौन सा काम उनका जो अच्छा लगा आपको कि लालू जी का ये काम है जो ऐतिहासिक है और उससे आप प्रभावित हुई हो।
लालू जी का जो हम लोग बचपन में सुनते थे, हम लोग के पिताजी बोलते थे, जो जब बहुत पहले के समय की बात है, जब गरीब लोगों को, वंचित लोगों को जैसे छुआछूत के भाव था, जो छुआछूत है वो एक कास्ट का है, उसको हम अपने घर में प्रवेश नहीं होने देंगे, उनको हम अपने चापाकल से पानी नहीं पीने देंगे।
हम्म हम्म हम्म
इस सब पर उन्होंने जोरदार आवाज़ उठा करके और आरक्षण मिला, जिस वजह से सभी लोग अब अफसर बनते हैं बड़े बड़े पोस्ट पर हैं।
तो आरक्षण तो बाबा साहब का।
बाबा साहब का जो आदर्श है वो लालू जी मान बा, बाबा साहब का जो संविधान है उनको लालू जी ने ज़मीन पर उतारने के लिए लोगों को जागरूक किए।
हम्म अच्छा जागरूक किए।
जी।
तो अभी के परिप्रेक्ष्य में क्या लगता है कैसी राजनीति चल रही है भाजपा की? ये सब समझ में आता है ना कि राजनीति भाई बीजेपी की क्या सोच है और महागठबंधन की क्या सोच है? अब क्योंकि चुनाव भी लोकसभा आने वाला है तो हो सकता है कि RJD साहब को लोकसभा का टिकट मिल जाए, आप सांसद बन जाए। क्या तो आपके परिप्रेक्ष्य में जो राजनीति हो किस कैसे देखते हैं?
देखते हैं बीजेपी के सरकार है वो धर्म के लड़ाई लड़ते हैं मतलब जात पात के लोगों को लेकर के लड़ाते लड़ाने का काम करते हैं, मंदिर मस्जिद पर विवाद करते हैं, विकास के के बातों को अनदेखा करके सिर्फ़ जाति पाति और भेदभाव करने का राजनीति करते हैं।
हम्म
लेकिन महागठबंधन के सरकार है जो विकास के मुद्दे पर लड़ते हैं। हमारे नेता तेजस्वी यादव जी हैं, जब से स्वास्थ्य मंत्री बने हैं तब से बहुत सारे हॉस्पिटल के जो व्यवस्था है उसको सुधार किए हैं।
हम्म हम्म
वैकेंसी के लिए वैकेंसी भी आने वाली है स्वास्थ्य विभाग में।
हम्म
उसके बाद उप मुख्यमंत्री होने के हुए दस लाख युवाओं को रोज़गार के मामले में भी बोले हैं और धीरे धीरे रोज़गार भी मिल रहा है।
हम्म रोजगार नौकरी सरकारी।
नौकरी, सरकारी नौकरी।
हाँ
तो उम्मीद है कि इनके सरकार में युवाओं को रोज़गार मिलेगा और देख रहे हैं बहुत सारी व्यवस्था है।
अच्छा।
सबसे बड़ा तो हॉस्पिटल की व्यवस्था में सुधार आई है।
अच्छा, हम जब बोल रहे थे कि आपको लोकसभा का टिकट ये नहीं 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 कर रहे थे, आपको आपकी इच्छा है ऐसी कि हम भी पॉलिटिकल पार्टी RJD से चुनाव लड़े, विधानसभा या लोकसभा? अंदर से इच्छा है, क्योंकि महिला की संख्या कम होती है। कितना महिला विधायक है? नहीं लगता है कि मंत्री भी महिलाएं कम है, फिफ्टी परसेंट होना चाहिए इनकी आबादी के हिसाब से, या पैंतीस परसेंट भी तो होना चाहिए। तो पैंतीस परसेंट महिला विधायक तो नहीं है Bihar में, न मंत्री हैं, तो नहीं लगता है कि आपकी जैसी पढ़ी लिखी हैं, अच्छा वक्ता है, अच्छा बोलती हैं, तो आपको लड़ना चाहिए, ऐसा लगता है मन में आता है ऐसा कि हमको?
क्यों नहीं, किसको नहीं मन होगा कि हम आ, कोई <laughs> बड़ा पोस्ट ले और समाज का सेवा करें।
देखिए विधायक जी, मैडम की इच्छा है कि भी
नहीं नहीं, इच्छा इच्छा रहने से नहीं काम चलेगा।
हाँ।
आ, किसी भी पार्टी और नेता पर विश्वास रखने की ज़रूरत होती है।
हाँ।
हम लोग शुरू से ही आपको बतलाते हैं 2001 में
नहीं, महिला को आगे नहीं किया जा सकता ऐसा नहीं।
नहीं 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 जब दोनों पति पत्नी हम हैं तो हम हैं चाहे ये है।
हाँ। हाँ।
हम चुनाव जब हम नहीं पॉलिटिक्स शुरुआत हम किए थे तब महिला के सीट था तो हम नहीं चुनाव लड़के ये चुनाव लड़ी और प्रमुख भी बनी।
हाँ। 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 तो नहीं तो दोनों भी हो सकते हैं।
नहीं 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 परिवारवाद नहीं करना है।
हाँ।
और हम
परिवार बात तो बोलेगा फिर तो फिर हम बोलेंगे मीसा भारती, लालू यादव, राबड़ी देवी, तेज प्रताप, तेजस्वी,
नहीं नहीं वो लोग सक्षम है वो लोग सक्षम है। हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी में वो हमको लगता है शायद उतने कम एज में कोई नेता उतना परिपक्व होता है और उनसे सीखने की ज़रूरत है।
लेकिन एक चीज को लेके विपक्ष ये भाजपा वाले कहते हैं कि कम पढ़े लिखे हैं, नौवीं पास।
हम कहते हैं जे
हाँ, इसका क्या ठोस जवाब आप लोग के पास है?
नहीं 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 बाबा साहब के संविधान में ऐसी कोई जिक्र नहीं है जो ग्रेजुएशन पास या एमए पास ही लोग राजनीतिक में आएंगे और विधायक एमपी बनेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपके मध्य प्रदेश में तो उमा भारती जी जो है से पाँचवीं क्लास पढ़ी लिखी है, वो भी मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर रही हुए हैं, केंद्र में भारतीय जनता पार्टी से केंद्र मंत्री रही हुई है।
हम्म। हम्म, बीजेपी से।
लेकिन उमा भारती के टैलेंट, अब हम आपको बतलाते हैं टैलेंट के बारे में, तो हमारे नेता का क्वालिफिकेशन जो सर्टिफिकेट में क्या है वो नहीं हम बतलाएंगे, लेकिन किसी भी जो बीए एमए जो किए हुए हैं राज राजनेता, उनसे डिबेट हमारे नेता से करवाइए, अगर नेता हमारे पीछे रह जाएंगे तब कहेंगे कि हमारे नेता पीछे रह जाते हैं।
हम्म।
हम किसी भी जो पढ़े लिखे बीए एमए जो किए होंगे, खास करके किसी भी विभाग में हमारे नेता का डिबेट होता है तो वो बीए एमए पास हमारे नेता के सामने नहीं टिक पाएंगे। और तेजस्वी जी बारीकी से सभी बात को बड़ी परिपक्वता ढंग से सदन में रखने का काम करते हैं।
हम्म। हम्म। टिकटवा कैसे मिला?
हाँ, टिकट पंचायत समिति प्रमुख बने और प्रमुख संघ के अध्यक्ष बने। हम राष्ट्रीय जनता दल के में पूरी तरह ईमानदारी से उसमें लगल रहते थे। हमारे पिताजी विरोध करते थे, हमारे पिताजी उस समय भी नहीं चाहते थे जब हम प्रमुख बने, उस उस समय भी हमसे हमारे लिए वोट मांगने के लिए नहीं जाते थे, कहते थे ये ये राजनीति में नहीं करे।
कौन चीज चाहते, क्या बने बेटा?
पढ़ लिख कर सर्विस, पिताजी के मन था जो सर्विस सर्विस करे, कहीं जॉब करे।
हम्म। Bihar में कहावत भी है, करो सरकारी नहीं तो बेचो तरकारी।
ये पहला हमारे पिताजी जब टिकट के लिए जब यहाँ हम अनवारुल हक साहब थे भूतपूर्व सांसद, उन्होंने चुनाव लड़े हमारे क्षेत्र से, उनका लड़का चुनाव लड़ा 2004 में, और हम लोग उस समय रूनी सैदपुर विधानसभा क्षेत्र में थे। उस समय हम पर गोली भी चली, गोलियां चली।
अच्छा।
अनवारुल हक साहब के लड़का वहाँ आजम मोहम्मद आजम खान साहब, आजम साहब चुनाव लड़ रहे थे। उस समय हम पर गोलियां भी चलाया, गोलियां चली, हम बाल बाल बचे। उस समय रूनी सैदपुर विधानसभा क्षेत्र में थे, लेकिन हम पार्टी के प्रति और नेता के प्रति इतना वफादार थे। जब अनवारुल हक साहब 2010 में टिकट के लिए, विधानसभा के टिकट के लिए, उस समय भी हम बच्चा मतलब थोड़ा छोटा थे, लेकिन चाहते थे जो टिकट मिले, तो हम उस समय भी 2010 में भी हम टिकट के लिए अपने नेता के पास आए थे। हम कहे थे बाजपट्टी से मुकेश, नया नया विधानसभा का गठन हुआ था, तो हम कहें बाजपट्टी में Mukesh Yadav जीत सकता है, और नेता के यहाँ अपना प्रेयर किए थे, दावा किए थे।
हम्म। हम्म। दावा किए,
लेकिन संजोग बस अनवारुल हक साहब का हम विरोध करने गए थे, अनवारुल हक साहब को टिकट मिला, जिनका लड़का हम पर गोली चलाया। लेकिन अनवार साहब को जब टिकट मिला तो हम पूरी ईमानदारी से तन मन धन कर खर्चा करके उनको मदद करने का काम किए। उस समय चुनाव नहीं जीते, हार गए, वो चुनाव हार गए।
जीते।
और पंचायत के चुनाव लड़ने के लिए हमको वही प्रेरित किए।
अच्छा।
हमको कहें चुनाव बेटा जे हम चुनाव हार गए हैं, घबराने की जरूरत नहीं है, जब ब्लॉक में अपना लोग रहना चाहिए, जिला में अपना लोग रहना चाहिए, पंचायत में अपना लोग जीतना चाहिए। जो तुम पंचायत समिति लड़ो चुनाव। हम कल चचा यहाँ पंचायत समिति लड़ नहीं लड़ेंगे, तो कल कि यहाँ महिला की सीट है तो अपने पत्नी के लड़ाओ और प्रमुख बनाओ। तो पत्नी को लड़ाए, हमारी पत्नी भी उस समय चुनाव नहीं लड़ना चाहती।
पत्नी को लड़ाए नहीं बोलिए, पत्नी लड़ी।
हाँ हाँ, तो पत्नी लड़ी, हाँ, ये लड़ाए कहा कि ये नहीं चाहती थी कि हम चुनाव लड़े, हम हाँ प्रेरित किए।
<laughs> आपको लड़ाए कि आप लड़े? हाँ? अच्छा, प्रेरित किए।
हमारे ससुर ससुर जी को जाके कहें जो चुनाव लड़े, ये नहीं चाहती थी चुनाव हम पॉलिटिक्स में आवे।
अच्छा।
हाँ, इनको तो हम कहते जी आग्रह करके अगर इनको समझा के बुझा के तब हम पॉलिटिक्स में लाए। चुनाव लड़ाना था, क्या कि महिला की सीट था तो हम चुनाव लड़ाए।
अच्छा, आपके पिताजी नहीं चाहते थे कि आप राजनीति में आए, तो कैसे स्वीकार किए कि बहू राजनीति में आए?
जी नहीं, हम कहते कि जी हम नाबालिग हो गए थे, बालिग हो गए थे।
हम्म।
आप कोई भी पिता बालिग लड़का का जो डिसीजन होता है नहीं मान के भी अपना उसमें मानना पड़ता है, तो हम अपना डिसीजन लिए चुनाव लड़े, लेकिन हमसे खुश नहीं रहते थे।
हम्म। चलो। हम्म। हम्म।
पहली पहली बार जब हम विधायक के टिकट के लिए फिर उस समय मदद किए, चुनाव हार गए, हम प्रमुख बने। चुनाव हारने के बाद हमारा इच्छा था जो हम विधायक बने। 2015 में जो उस समय जनता दल यूनाइटेड की मतलब एनडीए की सरकार थी, अब मंत्री थी, जिसको हम हराए वो मंत्री थी।
हाँ।
हमारे ऊपर, हमारे पत्नी के ऊपर कई की तक केस भी करवाई, बहुत सारा केस हुआ।
हम्म। रंजू गीता।
हाँ, जो हो वही जिनको हम हराए वो बहुत हम हमारे पत्नी पर भी केस कराई, हम पर भी केस कराई।
अच्छा।
झूठा मुकदमा सब सरकार था, अपना झूठा मुकदमा कराती थी। उस समय संजोग से 2015 में फिर महागठबंधन हो गया, गठबंधन हो गया, जनता दल यू और राष्ट्रीय जनता दल से गठबंधन हो गई।
हाँ।
तो गठबंधन हो गई तो हम आए अपने नेता को कहने के लिए जो हम पर केस करा दिया है, जो यह सीट राष्ट्रीय जनता दल के रखिए और अगर जदयू को भी देते हैं तो उनको टिकट नहीं दीजिए, हम पर केस करा दिए। हम बहुत सारे लोग जनप्रतिनिधि लोग आए थे, लेकिन किसी न किसी कारण बस फिर उनको टिकट मिला। तो हम पार्टी के साथ, अपने नेता के साथ कभी गद्दारी नहीं किए। उसी का हमारा then है जो हमें विधायक है। उस समय फिर हम हम पर पूरा केस मुकदमा होने के बावजूद भी जब गठबंधन से उनको टिकट मिला तो पूरा ईमानदारी से तन मन धन सब लगा के उनको मदद किया, चुनाव भी जीती हुई। चुनाव जीतने के बाद हमारे सारे लोग कहते थे चुनाव में मदद नहीं कीजिए, हम कहीं नहीं, पार्टी नेता के साथ गद्दारी कभी नहीं करना चाहिए।
तो केस वापस हुआ कि है ये?
नहीं नहीं, केस सब अभी तक चलिए रहा है, एक आध दो केस में अभी बरी हुए हैं, मतलब जजमेंट हुआ, बरी हुए, अब केस सब उस समय धीरे धीरे केस सब समाप्त हो रहा है, एक आध दो केस और है।
तो तो अबरी कैसे टिकट हुआ मिल गया?
तो टिकट के लिए इस बार भी टिकट के लिए हम गए अपने नेता के यहाँ प्रयास करने के लिए 2020 में, और हम सदस्यता पार्टी के लिए हम पूरी ईमानदारी से काम करते थे। सदस्यता अभियान हम बीस पच्चीस पच्चीस छब्बीस हज़ार हम सदस्यता अभियान चलाए थे राष्ट्रीय जनता दल के सभी बूथ पर। और बीस में हमको बीस में उन्नीस में ही यहाँ से आदरणीय नेता हमको युवा राष्ट्रीय जनता दल के जिला अध्यक्ष बना दिए। तो बहुत सारे लोग कहें कि जिला अध्यक्ष आपको बना दिया गया है तो आपको टिकट नहीं मिलेगा।
हम्म कोई एक चीज़ होगा।
हाँ, टिकट नहीं देगा। हम कहें हम टिकट के लिए नेतागिरी नहीं करते हैं, राजनीति नहीं करते हैं, हम अपने नेता के लिए, हम जनता के लिए करते हैं और अपने नेता के लिए करते हैं। नेता का जो डिसीजन होगा उसको हम मानेंगे। हम अपना टिकट के लिए आते थे, उस समय नेता हमसे भेंट भी नहीं करते थे, हम अपना पक्ष रख देते थे, अपना बायोडाटा जमा कर दिए। जो सारे लोग हमारे यहाँ क्षेत्र के लोग सब आया के अपने नेता से मिल मिल के कहते थे। लेकिन एक बात हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी कहते थे जी यहाँ दरबारी करने से टिकट उकट नहीं मिलेगा, जो आप लोग जाइए क्षेत्र में, हाँ गणेश परिक्रमा दरबारी करने से टिकट नहीं मिलेगा, जनता जिनका रिक्रूटमेंट करेगा उनको हम टिकट देंगे।
हम्म गणेश परिक्रमा मत कीजिए ऐसे बोलते हम्म
ये जनता के बीच में जाइए, हम सर्वे करवा रहे हैं।
हम्म
तो हमको अपना पूरा भरोसा था जो नेता अगर कह रहे हैं जनता के बीच जाने के लिए तो जनता हमको चाहती थी जे Mukesh Yadav को ही टिकट मिले। और नेता को यहाँ आकर भी कहते थे सोशल मीडिया के माध्यम से भी, और आके सब लोग हमारे क्षेत्र के करीब करीब जितना जनप्रतिनिधि आकर नेता से मिलकर कहते थे, हम नहीं भेंट करते थे, हम नेता से नहीं भेंट करते थे।
हम्म।
एक दिन अचानक बड़े साहब के यहाँ भी मिलने गए थे, हम लोग के अभिभावक पहले Bihar सरकार के मंत्री थे, पूर्व मंत्री सूर्यदेव बाबू, उनको कहें कि जे सर हमको एक बार बड़े साहब से मुलाकात करा दीजिए। तो रांची गए, रांची गए, साहब से भेंट किए। भेंट करने के बाद कहें कि जाओ वहाँ तेजस्वी फाइनल करेगा टिकट, ये तेजस्वी सर्वे करवा रहा है और तेजस्वी जी ही फाइनल करेंगे। तो हमको अपना पूरा उम्मीद था। हमारे साथ जो कुछ लोग हमारे यहाँ बहुत और सारे कैंडिडेट घूमते थे जो बड़े बड़े नेता थे, तो वो जाके कह दिए जो टिकट मिल भी गया, घूमने लगे क्षेत्र में।
लेकिन हमको अपना सब लोग कहें कि जब चले आइए, क्या है घूमते हैं वहाँ। हमको अपना विश्वास था, जो नेता कहे हुए हैं, जो सर्वे करवा के टिकट देंगे, और सर्वे के आधार पर हमको पूरा विश्वास था जनता हमारे साथ है। और हम पहला कैंडिडेट हैं जब हमको टिकट तेजस्वी जी का फ़ोन आया, तेजस्वी जी का फ़ोन आया, कहें कि जे मुकेश जी बोल रहे हैं, हम कहे जी सर।
हम्म।
तो हम Patna उस दिन भी रांची जाने के लिए तैयारी में थे और रांची जाने के लिए सूर्यदेव बाबू कहें रांची चलिए जी, एक बार फिर साहब से हमको भेंट करा दीजिए, बड़े साहब से। कहा कि यहाँ तेजस्वी बाबू भेंट नहीं करते थे उस समय हम लोग से, वो अपना सर्वे करवाते थे, लेकिन हम लोग जाते थे गेट पर तो मुलाकात नहीं करते थे। तो सब लोग कहते थे जी टिकट उकट ना मिलेगा चलाइए, लेकिन हमको अपना एक बात सभी कैंडिडेट को करते थे, जो आप लोग का सर्वे करवा रहे हैं, सर्वे में जो आएगा उसको हम टिकट देंगे, जनता जिसको चाहेगा।
हम्म।
फिर हम लोग जा रहे थे, तेजस्वी बाबू का फ़ोन आया तो तेजस्वी बाबू कहे कि ये कहाँ है, उन्होंने कहा कि ये सरकार बनाना है कि नहीं, मुख्यमंत्री हमको रूप में देखना चाहते हैं, हम नेता को मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहते थे। और सही बात दिल से बोल-, बोलते हैं, हमको विधायक बनने का शौक जितना नहीं है उतना हम चाहते थे हमारे नेता मुख्यमंत्री के रूप में रहे। और नेता जिस दिन मुख्यमंत्री बनेंगे उस दिन हमारे घर खुशियाँ आएगी, दिवाली आएगी, क्योंकि हम नेता के प्रो हैं। और नेता जो हम लोग के, हम लोग जैसे साधारण किसान परिवार के बेटा को कोई पॉलिटिकल अप्रोच नहीं था, उसके बाद भी टिकट देने का काम किए हैं।
हम्म।
काहे कि हमारा कोई राजनीतिक करियर नहीं था, पिताजी भी नहीं थे, उसमें जो बड़े लोग से नेता से जान पहचान था, लेकिन नेता सर्वे कराकर और हम किसान परिवार के बेटा को टिकट देने का काम किया, ये बहुत बहुत ही आ, हम लोग के सौभाग्य की बात है।
पैसों लगा था टिकट में।
नहीं, अगर नेता के बारे में अगर पैसा से टिकट मिलता तो हमारे यहाँ बहुत बड़े बड़े पूंजीपति वाले लोग थे, हम तो हमारे पास पैसा कहाँ से आएगा, पैसा देने के लिए हम चुनाव लड़ लिए, किसान के परिवार के बेटा था चुनाव लड़ लिए, वही है।
तो सीतामढ़ी के विधायक हैं, सीतामढ़ी से बाजपट्टी विधानसभा क्षेत्र के विधायक हैं और मैडम Mukhiya Ji हैं। पंचायत क्या हुआ मैडम?
दादरी।
दादरी पंचायत से मुखिया हैं। तो दोनों से बातचीत किए, पति पत्नी हैं, प्रमुख बनी थी पहले, इसलिए विधायक जी आज भी अपनी मैडम को प्रमुख जी कह के बुलाते हैं। और ये जो जगह अभी खाली देख रहे हैं, बड़ी मुश्किल से वक्त मिला है, न तो इतने बिजी रहते हैं। इनको हम अभी देखें कि जो इनके यहाँ आगंतुक आते हैं क्षेत्र के, वो जब खा कुछ नाश्ता वास्ता किए, पानी पिए, तो जो ये होता है, प्लेट होता है, वो खुद उठा के रखते हैं और बहुत भीड़ लगी रहती है। इसलिए अभी समय हो गया रात का, इसलिए समय भी मिल गया। मैडम बहुत शुक्रिया आपको बातचीत के लिए, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। तो कैसी लगी बातचीत इनकी? आ, इनके पिताजी नहीं चाहते थे कि हमारा बेटा राजनीति में आए, और है, हुआ ऐसा कि बेटा विधायक बन गए, मैडम भी राजनीति में आ गई, और हो सकता है कि लोकसभा का टिकट मिले, इनकी इच्छा भी है और पढ़ी लिखी भी है, तो राजद से टिकट मिले तो सांसद भी बन सकती है। हम शुभकामना ऐसी देते हैं। तो कैसी लगी बातचीत बताइए कमेंट बॉक्स में। फेसबुक पे वीडियो देख रहे हैं, पेज को लाइक फॉलो नहीं किए तो कर लीजिए। यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं, सब्सक्राइबर नहीं है तो घंटी बजा कीजिए। जय भीम, जय भारत।